नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट Nishant Gyan के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मैं नितिन उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो में। मित्रों, आज का वीडियो आप सभी के विशेष मांग पर, विशेष मांग तो आप सभी लोग करते ही रह-, रहते हैं। कुछ लोग इंस्टाग्राम पे हमसे पूछ रहे थे कि भैया जो चीज़ें आप पढ़ा रहे हैं यूपी टेट से रिलेटेड, क्या उतना पढ़ने से काम हो जाएगा, आप क्या-क्या हमारा सहयोग करेंगे, क्या हम कहीं से बैच ले लें, तमाम सारे, अ, प्रश्न आपके हम मन में चलते रहते हैं। और आपका भाई होने के नाते मैं हर सब्जेक्ट, हर एक प्रश्न का जवाब आपका देने का प्रयास करता हूँ। काफ़ी भाइयों बहनों के जवाब मैं दे देता हूँ, कुछ लोगों के जवाब नहीं दे पाता हूँ तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि अधिक, अधिकांशतः जब, अ, मित्रों के मैसेज आ जाते हैं तो उनका जवाब देना हमारे लिए संभव नहीं होता है। लेकिन जहाँ तक संभव होता है मैं हर संभव आपकी मदद करने का प्रयास करता हूँ। आप सभी लोग देखते होंगे यूट्यूब के कोई भी कमेंट होता है तो उसमें अगर मुझे लगता है कि इसका रिप्लाई करना चाहिए और जिसका रिप्लाई करने योग्य होता है उसका रिप्लाई मैं ज़रूर करता हूँ, ठीक है। एक बार मैंने एक भाविक, भावुक कमेंट किया था कि आप सभी लोग हमारा सपोर्ट करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो मनोविज्ञान की क्लासेज मैं दे रहा हूँ उसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखिए। उसमें एक बच्चे ने हमसे कहा कि भैया मैं तो, अ, दूसरी जगह से पढ़ूंगा, तो किसी चैनल का नाम लिया, मैं चैनल का नाम नहीं लूँगा। उन्होंने कहा कि मैं वहाँ से पढ़ूँगा, अ, वो अच्छा समझाते हैं। तो मैंने कहा कि मुझे इस पे कोई आपत्ति नहीं है, मैं अपनों से कह रहा हूँ, जो मेरे अपने हैं मेरा सपोर्ट करेंगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई करेंगे। देखिए, अपना और पराये की बात अलग है। आप पढ़ाई कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि मैं आपके हित में बातें कर रहा हूँ, आपको थोड़ा सा लगता है कि आपके लिए बेहतर कर पा रहा हूँ, तो आप लोग वीडियोज को देखा करिए। अन्यथा के लिए आप किसी का फ़ैन ना बने, यह आपकी ज़िंदगी के लिए घातक होगा। क्योंकि यह पढ़ाई है, पढ़ाई में किसी का फ़ैन वगैरह नहीं होना चाहिए। जहाँ से आपको शिक्षा मिलती है वहाँ से आप ग्रहण करिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं अच्छा पढ़ाता हूँ तो मुझे आप पसंद करिए, अगर गड़बड़ पढ़ाता हूँ तो भाई वीडियो को देख करके अपने समय को ज़ाया ना करें, इसमें आपकी बुद्धिमानी है, ठीक है। तो चलिए मैं इस वीडियो की शुरुआत करता हूँ। सबसे पहली बात, उत्तर प्रदेश टेट जो, जो, अ, यूपी टेट होने वाला है 2023 में, सबसे बड़ी बात यही आ रही है कि भैया इसके फॉर्म कब तक आएंगे। अभी कुछ दिन पहले जो है एक खबर वायरल हो रही थी, हमारे टेलीग्राम, अ, ग्रुप पे जो है बच्चे डिस्कस कर रहे थे, भैया जनवरी के 20-21 तारीख तक या 30 तारीख तक जो है इसका फॉर्म आने वाला, फॉर्म आने वाला है और इसका एग्जाम जो है मार्च में हो जाएगा और सुपर टेट जो है, अ, मई जून में आ जाएगा। तो इस तरीके की खबरें चल रही थी। देखिए मित्रों, बिल्कुल फेक है। मैं आपको बता दूं, अभी शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हुआ ही नहीं है और आप सभी लोग जानते हैं बिना शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के जो है यूपी टेट होने वाला नहीं है। उत्तर प्रदेश सरकार का आदेश है। तो शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के बाद ही यूपी टेट का अधियाचन आएगा या विज्ञप्ति आएगी, उसके पहले नहीं आने वाला है, ठीक है। तो आप सभी लोग निश्चिंत रहिए, आपकी परीक्षाएं जो है मई जून से पहले नहीं होने वाली है। मैं आपको जून बता रहा हूँ, इससे पहले आपकी परीक्षा कतई नहीं होने वाली है। हो सकता है ऐसा नहीं है कि, अ, मैंने जो बोल दिया वो रामबाण ही है, हो सकता है 1% उम्मीद है कि हो भी जाए मई वई में, लेकिन जून से पहले नहीं होने वाला है आपका एग्जाम, ठीक है। और यह जो एग्जाम होगा यह UPTET 2022 के नाम से होगा, क्योंकि यूपी टेट की परीक्षा 2022 में नहीं हो पाई है, ठीक है। इस बात को ध्यान रख लीजिएगा। अब सबसे बड़ी बात, कि मुझे इसकी तैयारी के लिए करना क्या क्या चाहिए, मैं आपके लिए क्या कर रहा हूँ और आप कहीं से पढ़ रहे हैं। सबसे बड़ी बात, क्या मुझे बैच लेना चाहिए, इस बारे में आप सभी लोग लगातार पूछते रहते हैं। कुछ लोग हमसे कहते हैं भैया आप पेड बैच लाइए, मैं आपका सपोर्ट करूंगा, हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है आपके बैच से जुड़ेंगे और पढ़ाई लिखाई करेंगे। मित्रों मैं बता दूं, मैं अकेले काम करता हूं और अगर मैं ऐसा कोई आ, मतलब कार्य जो है अपने ऊपर ले लेता हूं तो निश्चित तौर पे मैं बीमार हो जाऊंगा, मैं पढ़ा ही नहीं पाऊँगा, क्योंकि चार क्लास चार पाँच क्लासेज जो है और इस जिम्मेदारी के साथ पढ़ाना थोड़ा सा मुझे आ, मतलब ख़तरे में डाल सकता है। इस वजह से मैं जितना हो सकता है मैं आपके लिए करने का प्रयास कर रहा हूँ। बाकी आप जो बैच का बात करते हैं ना, या आप बैच कहीं से भी ले सकते हैं, मुझे इससे कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन मैं आपके लिए क्या करूँगा, मेरी रणनीतियाँ क्या है उस पर आप समझ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको यूपी टेट निकालने के लिए बहुत बड़ा बड़ा बैच लेना है तो आप ले सकते हैं, ठीक। देखिए कुछ लोग जो है कह रहे थे कि यूपी टेट की तैयारी कैसे करें, बेस्ट बुक क्या है, तो बेस्ट बुक के बारे में मैंने बताया है। जैसे मैं आपको बता दूं, मैं आपके लिए क्या करूंगा उसके बारे में बताता हूं, उसके बाद सुपर टेट के बारे में बताऊंगा, सुपर टेट की तैयारी क्या अभी से करनी चाहिए उसके बारे में बात करूंगा, ठीक है। देखिए देखिए सबसे पहली बात है मनोविज्ञान। मनोविज्ञान भी तीस नंबर का आता है, टोटल तीस तीस नंबर के आते हैं, इसमें कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है, प्राथमिक की है, प्राइमरी की, और आप प्राइमरी के टीचर बनेंगे तो आप प्राइमरी पर ही ज़्यादा फोकस करें तो अच्छा है, ठीक है। देखिए मनोविज्ञान के तीस नंबर के जो पेपर आएंगे, इसमें से हमने मनोविज्ञान की सीडीपी क्लासेज जो है मैंने शुरू कर दिया है और सत्रह क्लासेज हो चुकी हैं, ठीक है, सत्रह क्लासेज हो चुकी हैं। और मुझे उम्मीद है कि इसमें जो है अभी कम से कम बीस बीस क्लासेज और जुड़ेंगी, ठीक है, बीस क्लासेज और जुड़ेंगी। बीस क्लास के बाद आपका एक ऐसा पैकेज तैयार हो जाएगा यूपी टेट के सीडीपी को लेकर के, ऐसा पैकेज तैयार हो जाएगा। अगर आप पढ़ करके नोट्स बना लेते हो, नोट्स बना करके रिवीजन करते हैं, तो निश्चित तौर पे मैं बता दूं तीस में से इसी व्हाइट बोर्ड की वीडियो से, ठीक है, व्हाइट बोर्ड को बहुत लोग हल्के में लेते हैं कि व्हाइट बोर्ड वाला क्या पढ़ाएगा, ठीक है। तो काफ़ी बच्चे हमसे कमेंट करते हैं कि भैया इतने दिन हो गए आप इंटरेक्टिव पैनल क्यों नहीं लाते हैं। हो सकता है मेरी कोई पर्सनल दिक्कत हो, इस वजह से नहीं आ पा रहा हो। हाँ देखिए तीस नंबर का है मनोविज्ञान और इस तीस नंबर के मेरे सैंतीस वीडियो चालीस वीडियो जो भी जाएंगे, सत्रह अठारह वीडियो हो चुका है, इसके जो भी वीडियो जाएंगे मैं दावे के साथ कहता हूँ पच्चीस से जो है अट्ठाईस क्वेश्चन में दिखाऊंगा, ठीक है, पच्चीस से अट्ठाईस क्वेश्चन में दिखाऊंगा। और देखिए मेरा जो लेक्चर वीडियो जा रहा है वो लेक्चर वीडियो इसी तरीके से जाएगा। उसके बाद मैं प्रयास करूंगा आपके लिए जो है अगर पच्चीस पच्चीस छब्बीस वीडियो देने के बाद जो है चीज़ें समाप्त हो जाएंगी, समाप्त होने के बाद मैं क्वेश्चन आंसर लाने का प्रयास करूंगा। एक एक दिन में तीस पैंतीस क्वेश्चन जो भी मुझसे हो सकता है भाई, अगर टाइप करने के लिए मैं मेरे पास हो जाता है टाइपिंग वगैरह का सिस्टम तो मैं टाइप करके आपको दूंगा, और उसके बाद नहीं होता है तो मैं लिख करके भी आपको दूंगा, ठीक है, प्रयास करूंगा भाई। हाँ इसके बारे में आप टेंशन मत लीजिए। तो इतनी चीज़ें मैं करने का प्रयास करूंगा और 25 से 28 क्वेश्चन मैं दिखाऊंगा अपने लेक्चर वाले क्लास से। और हमारे साथ अगर आप ईमानदारी से जुड़े हुए हैं तो आपका घाटा नहीं होने वाला है मनोविज्ञान में। जो चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ पूर्णतः आश्वस्त हूँ।
कि बेहतर उसमें करूँगा, और आप बेहतर जरूर करेंगे जिस दिन परीक्षा देके निकलेंगे। यूपी टेट स्पेशल है। कल मैंने मानव व्यक्तित्व के बारे में पढ़ाया, एक बच्चा आज कह रहा था भैया आप टॉपिक वाइज पढ़ाइए, ये यूपी टेट में नहीं है। 2016 या 2015 में मानव व्यक्तित्व से क्वेश्चन आया है यूपी टेट में भी। वैसे तो रीट का, रीट का टॉपिक है मानव व्यक्तित्व, लेकिन आया है क्वेश्चन, इस वजह से मैंने पढ़ा दिया। अब पढ़ा दिया उसे आप नोट कर लेंगे, भाई एक आध बार रिवीजन कर लेंगे तो आपको अपच तो करेगा नहीं। तो इस तरीके से आप बिल्कुल कतई मत कहिए कि आप जो पढ़ा रहे हैं वो टॉपिक से बाहर है या सिलेबस से बाहर है। बाहर नहीं है, वही चीज़ें हैं। हो सकता है एक आध क्वेश्चन आ जाए तो मैं कुछ भी चीज़ें छोड़ करके नहीं चल रहा हूँ, बस यही बात है। आगे बात करता हूँ मित्रों ईवीएस के बारे में, पर्यावरण के बारे में। पर्यावरण के बारे में बता दूं, पर्यावरण के लगभग आ, मेरे पास बत्तीस क्लासेज है, है ना, बत्तीस क्लासेज हैं। आप सभी लोग जो है देख सकते हैं, प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, है ना। अगर आप देख करके नोट्स बना लेते हैं पर्यावरण की तो निश्चित तौर पे वो सही है, लेकिन फिर भी वो पुरानी क्लासेज हैं। अभी मैं नए सिरे से बत्ती फिर से मैं क्लासेज बनाऊंगा इसके लिए, ठीक है। इसके लिए मैं क्लासेज, पर्यावरण के लिए क्लासेज बनाऊंगा। जैसे ही मनोविज्ञान खत्म होता है तो आपके मांग पर जो है या तो मैं पर्यावरण की शुरुआत करूंगा या तो मैं गणित की शुरुआत करूंगा, जो आप कहेंगे, ठीक है। काफ़ी बच्चे यूपी डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के गणित की मांग हमसे कर रहे हैं। मित्रों यूपी डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के गणित जो है मैं पंद्रह बीस दिन में समाप्त कर दूंगा, तो उसके बारे में आप टेंशन मत लीजिए, आप पढ़ते रहिए जहां से भी पढ़ रहे हैं, पंद्रह बीस दिन में समाप्त कर दूंगा। आपका एग्जाम जो है अप्रैल लास्ट तक होगा, तो उसके पहले मैं समाप्त कर दूंगा, है ना। दस पंद्रह दिन में एक एक वीडियो देख करके खत्म कर दूंगा। लेकिन उसके पहले जरूरी आपके लिए मैंने सत्तर तीस का रेशियो बताया है ना कि सबसे ज़्यादा आपको पढ़ना यूपी टेट, तीस परसेंट आपको सेमेस्टर पढ़ना है, है ना। तो अगर आप कहेंगे तो मैं पर्यावरण शुरू कर दूंगा मनोविज्ञान के बाद, और अगर आप कहेंगे तो मैं गणित शुरू कर दूंगा, जो भी आपकी मांग होगी। और गणित के लिए मैं प्रॉपर आपको बता दूं, गणित के लिए एक प्रॉपर समय चाहिए और गणित का सिलेबस भी बड़ा है, है ना। तो गणित अच्छी तरीके से पढ़ाने के लिए बेसिक से मैं पढ़ाऊंगा, जैसे मैं डीएलएड का बेसिक पढ़ाता हूं उसी तरीके से यूपी टेट का भी बेसिक से उठाऊंगा। और चीज़ें जिसे गणित नहीं भी आती है, अगर मैं सौभाग्य मेरे साथ रहा और मैं बेहतर कर गया ना, तो जिसे गणित नहीं भी आती है वह भी तीस में जो है इक्कीस बाईस क्वेश्चन मार देगा, इक्कीस बाईस क्वेश्चन मार देगा। और जिसे गणित आती है वह तीस में तीस मार के आएगा, क्योंकि उसे पहले से गणित आती है, और नहीं भी आती है तीस में से इक्कीस बाईस आप मार के आएंगे, इतना यकीन मानिए। केवल मेरे साथ मैंने जो बुक बताई है, एस डी यादव की जो बुक मैंने बताई है, उसे आप जरूर ले लीजिएगा, चाहे एस डी यादव ले लीजिए चाहे आर एस अग्रवाल, लेकिन मेरे हिसाब से सही एस डी यादव ही है, क्योंकि उसमें जो है आपको कॉन्सेप्ट बताए गए हैं। तो गणित की उस बुक को आप ले लीजिएगा, उसके बाद मैं चीज़ें पढ़ाऊंगा और वहीं से क्वेश्चन भी उठाऊंगा, ठीक है। क्वेश्चन वहां से दूंगा, उसके बाद आप सबको यूपी टेट के प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व कराते हुए चीज़ें आगे करूंगा। उसके बाद बात आती है भैया हिंदी की। हिंदी बहुत ही आसान होती है, हिंदी में कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। हिंदी के अगर मैं प्रश्नोत्तर भी करा दूंगा ना, अगर मैं प्रश्नोत्तर भी करा दूंगा तो भी आपकी हिंदी क्लियर हो जाएगी। प्रश्नोत्तर भी करा दूंगा, पूरे जो टॉपिक होता है टॉपिक तो कराऊंगा कराऊंगा, उसके अगर बाद में मैं प्रश्नोत्तर भी करा दूंगा तीस दस पंद्रह क्लासेज में, तो आपका हिंदी जो है तैयार हो जाएगा। मुझे हिंदी पढ़ाने में बहुत ही मज़ा आता है, लेकिन क्या बताऊं, मेरे पास जो है इतना टाइम नहीं होता है कि मैं मनोविज्ञान के साथ साथ हिंदी का लेक्चर वीडियो आपको देता हूँ। हाँ, यही दिक्कत है। संस्कृत या अंग्रेजी में से कोई एक आपको लेनी है, ठीक है। तो संस्कृत के लिए आप लगातार हमसे पूछते रहते हैं भैया संस्कृत हम कहाँ से पढ़ें, तो संस्कृत के लिए अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैंने बुक बताई है, सर्वज्ञ भूषण सर की बुक ले लीजिएगा, है ना। और अंग्रेजी के लिए आप लूसेंट की बुक ले सकते हैं, है ना। मनोविज्ञान के लिए बुक आप लगातार पूछते रहते हैं तो इसके लिए आप लूसेंट की भी ले सकते हैं, ठीक है। लूसेंट की मनोविज्ञान आती है वह भी ले सकते हैं। एक बेसिक बुक होती है लूसेंट, और इससे यूपी टेट वाले फंस जाता, कोई दिक्कत है नहीं, मिल जाता उसमें से। और अगर आप अच्छी बुक लेना चाहते हैं पीटी पाठक ले सकते हैं, ठीक है, पीटी पाठक ले सकते हैं। और भी एक बुक है मालती सारस्वत है, आप इसमें से कोई भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं। पर्यावरण के लिए मैंने परीक्षावाणी की बुक बताई थी, है ना, परीक्षावाणी की बुक बताई थी। और एक बच्चा हमसे आज सुबह कह रहा था भैया मैंने तीन हज़ार की किताब लाई आपके कहने पर, और परीक्षावाणी का जो आपने सिलेबस बताया, जो सरकारी रिजल्ट पर सिलेबस दिया गया है यूपी टेट का, और उस सिलेबस से मैंने मिलाया तो एक को क्वेश्चन, एक को, एक को टॉपिक नहीं मिल रहा परीक्षावाणी में। तो मैंने कहा हंस करके कि भाई देखिए यूपी टेट है और यूपी टेट में ऐसा नहीं है कि आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आपको पढ़ना पड़ेगा। और जो मैंने परीक्षावाणी की किताब बताई है पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण की, वो किताब अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको तो चाहिए कि जो चीज़ें दी हुई हैं एक बार आप उसे शॉर्ट नोट्स बना लीजिए पढ़ पढ़ करके, ठीक है। चैप्टर एक एक पेज पढ़िए, उसमें से जो भी अच्छा हो, अच्छा लगे आपको, उसे पॉइंट वाइज आप लिखते चले जाइए। इस तरीके से आप एक सादा पेज लीजिए, आप लिखते हुए चले जाइए, ठीक है। ऐसे आपको नोट्स बनाना चाहिए अगर आप एक बेहतरीन एस्पिरेंट और आगे भी बेहतर करना चाहते हैं तो, क्योंकि समझ सकते हैं कि आगे कंपटीशन बढ़ेगा, यकीन सी बात है। अगर बीएड को बाहर नहीं किया जाता है, और ऐसे चांसेज बहुत ज़्यादा है कि बाहर किया जाए, अगर नहीं बाहर किया जाता है तो यकीन मानिएगा कंपटीशन बहुत तगड़ा होने वाला है, और उस कंपटीशन को पार करने के लिए आपको पूरी रणनीतियों के साथ लड़ाई लड़नी पड़ेगी। प्रयास करिए, बेहतरीन आप प्रयास करिए, है ना। तो पढ़ना पड़ेगा, हाँ। ऐसा नहीं है कि आपको आवास दिया गया है तो आवास के चार आवास राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और यहाँ वहाँ के आवास पढ़ा दिए गए, चैप्टर कंप्लीट है। आवास का टॉपिक दिया गया है तो आप उसमें आवास देखिए, आवास दिया है, परीक्षावाणी में भी है, ठीक है। जो चीज़ें उसमें मनो पर्यावरण के लिए जो जीव विज्ञान वाला पोर्शन है उसमें दिया गया है तो आप उसे पढ़िए, है ना। और भी जो चीज़ें हो सकती हैं मैं करने का प्रयास करूंगा। वैसे नोट्स के लिए लग, लगातार बच्चे बोल रहे हैं कि भैया नोट्स आप दे दीजिए, मनोविज्ञान का, पर्यावरण का कम से कम दो नोट्स तो आप दे दीजिए, तो उसके लिए भी मैं प्रयासरत हूँ। हाँ, मनोविज्ञान के नोट्स मैं तैयार कर रहा हूँ, अकेले कितना कितना करूँगा यार। हाँ, तो मनोविज्ञान का नोट्स तैयार कर रहा हूँ, उसके बाद पर्यावरण का तैयार करूँगा। जितना भी लेट होगा लेट होगा, लेकिन जब एक नोट्स मेरे पास हो जाएगा तो आपको मैं दे दूंगा। अभी भले ही लेट हो रहा है लेकिन उन चीज़ों को आप बहुत जल्दी कवर कर सकते हैं, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, ठीक है।
तो टेंशन मत लीजिए, लगातार प्रयास तो है ही मेरा कि आपके लिए अच्छा करूँ। और जैसे गणित वगैरह है, गणित की वीडियोज अगर इस पर नहीं बन पाएगी तो वैकम वगैरह की सहयोग मैं लूँगा। वैकम पे इंटरेक्टिव पैनल नहीं ले पा रहा हूँ तो उतना तो करूँगा ही। वैकम पे पढ़ाऊँ, लैपटॉप से आपको वीडियो दो बना करके, ऐसा करने का प्रयास रहेगा। बाकी हर इच्छा जो भी होगा वो आपके सामने ही आएगा। प्रयास मेरा हमेशा है कि अच्छा करूँ और देखिए क्या होता है। बस आपसे यही एक उम्मीद है कि आप सभी लोग जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, और वीडियो पसंद आता है तो आप सब्सक्राइब करेंगे चैनल को और अपने मित्रों तक आप इसे शेयर करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। अभी वर्तमान में सीटेट के एग्जाम वगैरह चल रहे हैं, मुझे भी पता है एक बच्चा ने एक बच्चा कह रहा था भैया सीटेट के एग्जाम चल रहे हैं, इस वजह से व्यूज़ कम आ रहे हैं, उसके बाद व्यूज़ आएंगे, ठीक है। तो मैं व्यूज़ के लिए ऐसा नहीं हूँ कि मैं रो रहा हूँ कि व्यूज़ नहीं आ रहे हैं मैं ख़त्म हो जाऊँगा। मेरा पैशन भी है, मैं करना चाहता हूँ ये सभी काम। लेकिन आपको बता दूँ, आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करने के लिए इस वजह से कहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा जब बच्चा देखेगा तो मेरा मोटिवेशन होगा ना कि हमें ज़्यादा बच्चा देख रहा है तो मैं और अच्छी तरीके से कंटेंट इधर उधर से ढूंढ करके आपको दूंगा। ऐसा नहीं है मैं कंटेंट कहीं से लेकर के पैदा हुआ हूँ। एक बच्चा कह रहा था भैया आप फलाने एकेडमी के नोट्स को जो है पूरा टॉपिक पूरा छाप देते हैं, तो मैं बता दूं फलाने एकेडमी का जो नोट्स है ना वो भी नोट्स हमारे पास है, और जितने भी आप मार्केट में नोट्स देखते हैं सभी नोट्स हमारे पास हैं, और जितने भी बुकें आप शायद देखे होंगे सब हमारे पास है, है ना। तो ऐसा नहीं है कि मैं फलाने एकेडमी के नोट्स को ही आपको दे रहा हूँ। प्रयास करता हूँ कि आ, किसी का चीज़ें ना मिले, प्रयास करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको मिले, है ना। अगर आप कहीं से पढ़ेंगे तो आपको किसी एक चीज़ से देखेंगे, और मैं जो आपको कंटेंट देता हूँ कई जगह से देख करके देता हूँ। आपको लगता है कि मैं यूट्यूब का वीडियो किसी का नहीं देखता हूँ, देखता हूँ, उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो जरूर देखता हूँ कि लोगों ने क्या क्या दिया है, उसके बाद बुक का एनालिसिस करने के बाद अपना कंटेंट तैयार करता हूँ, मेहनत करता हूँ। बाकी अगर कहीं से मिल जाता है कोई चीज़ तो उस भाग्य की बात होगी, मैं कहीं से कॉपी करने का प्रयास नहीं करता हूँ। भाई देखिए, आपके लिए चीज़ें बेहतर करने का प्रयास है, कहीं से मिल जाए तो एक सौभाग्य ही होगा। बस ज़्यादा नहीं बोलूँगा, लगातार आप लोग पूछते रहते हैं, है ना। तो आप सभी लोग से उम्मीद है कि आप सभी लोग सहयोग करेंगे और बेहतर करने का मैं प्रयास करता हूँ। गणित मैं आपको पूरा कराऊंगा, ईवीएस भी पूरा कराऊंगा, हिंदी, पर्यावरण, जितनी भी चीज़ें हैं ना, ठीक ठाक रहा सब कुछ तो मैं कवर ज़रूर कराऊंगा पूरा। और यकीन मानिए कि पेपर तक आप लोग स्वयं समझ जाएंगे कि मैंने आपके लिए क्या किया है। जब आप यूपी टेट देंगे तो उस समय आपको समझ में आएगा। अभी मेरा शुरुआत है, अभी कुछ लोग इधर उधर बोलते हैं तो बोलने दीजिए, बोलना भी कर्तव्य है लोगों का। और अगर बोल रहे हैं, मेरा विरोध हो रहा है तो निश्चित तौर पे मुझे पता है कि अगर आपका विरोध हो रहा है तो निश्चित तौर पे आप कहीं ना कहीं बेहतर कर रहे हैं। अगर मैं बेहतर नहीं करता तो विरोध करने वाले पैदा ही नहीं होते। तो विरोध हो रहा है, अच्छी बात है, मुझे अच्छा लगता है लोग विरोध करते हैं, लोगों मेरे के लोगों के बीच मेरा नाम पहुंच रहा है, यही सब चीज़ें, यही तो करने के लिए यूट्यूब पर आया हूँ, है ना।
के लिए नोट्स बना रहा हूँ, बहुत जल्दी आपको नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा। और मनोविज्ञान की सारी जो वीडियोज हैं प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, एक एक वीडियो को जो है आप नोट्स बनाते चलिए, वही चीज़ें मैं आपको दूंगा। थोड़ा सा हो सकता है उसमें कुछ ऐड जो मुझे करने का मन करे मैं कर दूंगा ऐड, है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। आखिरी लाइन बोलूँगा, लगातार बच्चे कहते रहते हैं यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो हाँ भैया सुपर टेट। देखिए भैया सुपर टेट के बारे में जो लगातार आप पूछ रहे हैं भैया सुपर टेट कब तक आएगा ना, तो मैंने बताया है कि सुपर टेट में आपके चांसेज बहुत ज़्यादा हैं बैठने के। तो अभी से आपकी ये स्टेट की तैयारी करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, मैं कहूँगा नहीं करनी चाहिए। अभी जो चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं ना वही चीज़ें आपको स्टेट में भी देखने को मिलेगी, तो टेंशन नहीं लेनी है। अगर आपको कुछ अतिरिक्त पढ़ना है तो आप जो है कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं की S C R T, S C R T पढ़ लीजिए, है ना। कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं की एस सी आर टी पढ़ लीजिए। कक्षा नौवीं, दसवीं का सामाजिक विज्ञान पढ़ लीजिए जो सरकारी किताब है, ठीक है, बस इतना आप पढ़ लीजिए अतिरिक्त ये स्टेट के लिए, और चीज़ें यही आएंगी। जो अतिरिक्त होंगी मैं आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल के लिए छठी, सातवीं, आठवीं की एस सी आर टी और नौवां, दसवां का सामाजिक विज्ञान। एस सी आर टी मतलब जो सरकारी किताब होती है भैया वही, और सामाजिक विज्ञान का सरका-, सरकारी किताब जो आपने पढ़ा था, हम तो बोर्ड यूपी बोर्ड के हैं तो मैं जानता हूँ। और ये स्टेट कब तक आएगा मैं आपको बता दूँ, आपके यूपी टेट के बाद, ठीक है, यूपी टेट के बाद अगर प्रशिक्षुओं का जो है दबाव रहा तो उसके बाद ही आएगी। जितना लेट यूपी टेट होगा उतना ही आपके लिए कल्याणकारी होगा। और मुझे लगता है कि इलेक्शन से, इलेक्शन मतलब आचार संहिता के, आचार संहिता से दस पाँच दिन पहले, दस पाँच दिन पहले वैकेंसी आने की उम्मीद है। मैं अभी भी कह रहा हूँ, पहले भी कह रहा था और आगे भी करूँगा, कहूँगा, और यही उम्मीद है, जो उम्मीद है वही कह रहा हूँ। बाकी इसके पहले आ जाए तो इसमें मेरी कोई ऐसा नहीं है कि मैं कहीं से, अ, इसे कैप्चर किया हूँ, ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन मेरी पूरी उम्मीद है, सरकार की भी यही रणनीति है। और इसमें आचार संहिता आपकी दिसंबर लास्ट में लगेगी, उससे दस पाँच दिन पहले होगा, और आप ग्यारह अक्टूबर का औपचारिकता आपकी समाप्त हो जाएगी यूपीडीएलएड, उसके बाद आपका एग्जाम हो जाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लोग बैठने के चांसेज आपको मिलेगा। यही जज्बा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा, जमी बंजर हुई तो क्या वहीं से जल भी निकलेगा, न हो मायूस न घबराई अंधेरे से मेरे साथी, इन्हीं रातों के दामन से सुनहरा कल भी निकलेगा। प्रयास करिए बेहतर करने के लिए, मैं आपके लिए प्रयास कर रहा हूँ, बाकी आप अपने स्तर से प्रयास करते रहिए, ठीक है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।